मुंबई से गोवा जा रहे क्रूज पर रेव पार्टी के दौरान मिले ड्रग्स का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। बॉलीवुड सुपरस्टार शाहरुख खान के बेटे आर्यन की गिरफ्तारी के बाद पूरा मामला हाई प्रोफाइल हो गया है। वहीं एनसीबी मामले के तह तक जाने की कोशिश कर रही है और उसका साफ कहना है कि ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ है, बल्कि अभी आगे और चलेगा। जांच एजेंसी को संदेह है कि क्रूज पर जो ड्रग्स आए थे वो क्रिप्टोकरेंसी के जरिए खरीदे गए थे, जिसके बाद एनसीबी इस एंगल पर भी जांच कर रही है। तो क्या कुछ है पूरी जानकारी, देखिए इस रिपोर्ट में। मुंबई से गोवा जा रहे क्रूज पर रेव पार्टी के दौरान मिले ड्रग्स का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। ड्रग्स केस में aryan khan को सात अक्टूबर तक की एनसीबी हिरासत मिली है, जिसके बाद उनकी जमानत के लिए शाहरुख खान ने मुंबई के सबसे महंगे वकील सतीश मानशिंदे को केस दिया गया है, लेकिन उनकी सभी दलीलें नाकाम साबित हो रही हैं। आपको बता दें कि एनसीबी ने इस केस में कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। एनसीबी ने कहा है कि इनके फोन से ऐसी तस्वीरें और चैट्स मिली हैं जो इशारा करती हैं कि ड्रग्स का ये रैकेट इंटरनेशनल मार्केट से जुड़ा हुआ है। इतना ही नहीं, जांच एजेंसियों को ये भी शक है कि क्रूज पर जो ड्रग्स आए थे वो क्रिप्टोकरेंसी के जरिए खरीदे गए थे, जिसके बाद aryan khan समेत सभी लोगों से एनसीबी इस एंगल पर पूछताछ करेगी। एनसीबी को मिली जानकारी के मुताबिक क्रूज में कुछ लोगों ने नशा करने के बाद हंगामा भी किया और इसकी वजह से जहाज की खिड़कियों को नुकसान पहुंचा। बताया जा रहा है कि पहले छापेमारी में जांच एजेंसी ने aryan khan, अरबाज मर्चेंट और मुनमुन धमीचा समेत आठ लोगों को हिरासत में लिया था, तो वहीं दूसरे राउंड में भी आठ लोगों को हिरासत में लिया गया है। जानकारी के मुताबिक कोर्ट में सतीश मानशिंदे ने दलील दी कि व्हाट्सएप चैट ये साबित नहीं करती है कि आर्यन ने ड्रग्स लिए हैं, लेकिन अगर कोई ऐसी चैट है जिनमें ड्रग्स को लेकर बात हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आर्यन नशीले दवाओं की तस्करी करते हैं। वहीं aryan khan पर एन डी पी सी आठ सी, बीस बी, सत्ताईस और पैंतीस की धाराएं लगाई गई हैं। इन्हीं के तहत आर्यन की गिरफ्तारी हुई है। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि आर्यन ने माना है कि उन्होंने ड्रग्स का सेवन किया था। आपको बता दें कि aryan khan के पास से तेरह ग्राम कोकेन, पाँच ग्राम एम डी, इक्कीस ग्राम चरस और एम डी एम ए की बाईस गोलियां मिली हैं, जिसकी कीमत एक लाख तैंतीस हजार रुपये बताई जा रही है। वहीं एनसीबी मुंबई के zonal director Sameer Wankhede tip के आधार पर दो अक्टूबर की रात क्रूज पर पहुंचे थे, जहां उनके साथ एनसीबी के और भी कई अधिकारी मौजूद थे। उन्होंने आम यात्री बनकर शिप का टिकट लिया था और जैसे ही क्रूज मुंबई से गोवा के लिए रवाना होने लगा, ड्रग्स वाले हाई प्रोफाइल पार्टी का आयोजन शुरू हो गया। एनसीबी के अधिकारियों ने यात्रियों को रंगे हाथों पकड़ने के लिए कुछ देर इंतजार किया और जैसे ही aryan khan समेत बाकी हाई प्रोफाइल लोगों ने पार्टी शुरू की, उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया गया। इतना ही नहीं, एनसीबी के रडार पर सिर्फ क्रूज पर नशा करते हुए मिले लोग ही नहीं हैं, बल्कि रेव पार्टी को ऑर्गेनाइज करने वाले भी हैं। एनसीबी के अधिकारियों को इसलिए भी शक हो रहा है क्योंकि छापेमारी के बावजूद भी क्रूज समुद्र में चलता रहा। वो क्रूज जहाज को आगे पानी में ले जाते रहे, जिसके बाद एनसीबी ने एक बार फिर से क्रूज जहाज पर छापेमारी की, जिसमें उसे कई अहम जानकारियां मिली हैं।